नमस्कार, आप देख रहे हैं bq prime hindi और ये है आईपीओ अड्डा। और मेरे साथ आज जो कंपनी है वो ब्लू जेट हेल्थकेयर है। इनका आईपीओ जो है अक्टूबर 25 को आ रहा है और अक्टूबर 27 को बंद होगा। 329 टू 346 का प्राइस बैंड है और ये OFS है प्रमोटर्स की तरफ से 14% इक्विटी का। इस कंपनी की वैल्यू जो है लगभग 6000 करोड़ होगी upper end of the price band पे। और मेरे साथ आज जो है mister VK Singh, chief operating officer, और मिस्टर गणेश करुपानंद जो कि चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर हैं। जेंटलमैन, धन्यवाद आज bq prime hindi से बात करने के लिए। मिस्टर VK Singh, पहला सवाल आपसे ये है कि आप स्पेशलिटी सेगमेंट में हैं, कॉन्ट्रास्ट मीडिया बनाते हैं जो कि सीटी स्कैन्स और अदर इमेजिंग सर्विसेज के लिए यूज़ होती है। ये आईपीओ जो है आप OFS के थ्रू लेकर आ रहे हैं, आपको क्या ग्रोथ कैपिटल की जरूरत नहीं है?
देखिए, ऐसा है कि हम लोगों ने एक कॉन्शियस डिसीजन ये लिया था कि हम प्राइवेट इक्विटी राउट से नहीं जाएंगे और अभी कुछ सालों में जो हमने ग्रोथ डेमोन्स्ट्रेट करी है और आगे जो हमें ऐसा लगता है कि हमारी ग्रोथ आएगी, तो उसके लिए हमें लगा कि एक सही टाइम होगा लिस्टिंग के लिए, जिससे करेंसी भी क्रिएट हो जाएगी और जो हमारी बढ़त के लिए, ग्रोथ के लिए जो हमें लोग चाहिए होंगे, जो टैलेंट एक्विजिशन चाहिए होगा, उसमें भी हमें फ़ायदा होगा और आसानी हो जाएगी।
ये सेगमेंट कितना प्रतिशत से बढ़ रहा है, इसका आपका business मॉडल क्या है? अगर आप थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन दे सके कि कौन कौन से सेगमेंट में है और किस किस गति से ये सेगमेंट बढ़ रहा है।
देखिए, टोटल जो ग्लोबल market है कंट्रास्ट मीडिया का, वो करीब 6.5 से 7 बिलियन डॉलर का है और हिस्टोरिकली ये market हमेशा ग्रो ही किया है और आगे भी हमारी उम्मीद ये है कि ये market 8 से 10%, I mean single digit, high single digit या लो डबल डिजिट ग्रोथ में अवश्य रहेगा। और उसका कारण ये है कि जो एडवांस मार्केट्स हैं वहाँ एक स्टेबल ग्रोथ है और इमर्जिंग मार्केट्स में ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा हो रही है। लेकिन उससे भी ज़्यादा हमें यह समझना है कि इस market में फ्रंट एंड कंसोलिडेशन बहुत है, तो इसमें बहुत कम इनोवेटर कंपनीज हैं जो कि market को डोमिनेट कर रही हैं और पिछले 10-15 सालों से डोमिनेट कर रही हैं, उनका शेयर कम नहीं हो रहा है। तो हमारी जो ग्रोथ है, जो सेकुलर market ग्रोथ है, उससे ज़्यादा हमारी ग्रोथ आएगी हमारा जो फॉरवर्ड इंटीग्रेशन होगा इंटरमीडिएट्स के business में। तो सेकुलर ग्रोथ और उसके एडिशन में जो फॉरवर्ड इंटीग्रेशन हम इंटरमीडिएट्स में करेंगे, प्लस जो हमारा वॉलेट शेयर इंक्रीज करेगा हमारे करंट कस्टमर के साथ, क्योंकि हमारी जो उनसे हमारा जो साथ रहा है, उनसे जो हमारी रिलेशनशिप रही है, बड़ी लॉन्ग स्टैंडिंग है। तो मेरा ये मानना है कि अभी तक हम लोगों ने market ग्रोथ रेट को करीब 4 से 5 टाइम्स बीट किया है और उम्मीद यह है कि आगे भी हम ये ग्रोथ मोमेंटम मेंटेन रखेंगे।
मिस्टर सिंह, अगर आप देखा जाए तो आपका लगभग 80% से ज़्यादा जो है डेवलप्ड और मेच्योर market से आता है आपका रेवेन्यू, और वहाँ पर आपने बोला कि ग्रोथ बहुत ही सीमित रहती है, 6 से 8% या लो हाई सिंगल डिजिट्स में रहती है, और जो ग्रोथ आएगा आप कह रहे हैं कि इमर्जिंग मार्केट्स में आएगा। तो इमर्जिंग मार्केट्स के लिए क्या स्ट्रैटेजी है आपकी? Because अगर आपका रेवेन्यू आज कंसंट्रेशन देखा जाए तो भारत में लगभग 12-13% है आपका, इसके अलावा रेस्ट ऑफ the market में 3-4% है। तो इमर्जिंग मार्केट्स के लिए आपका क्या ग्रोथ स्ट्रैटेजी है और कितना रेवेन्यू एक्सपेक्ट करते हैं ग्रोथ में इन सेगमेंट में?
देखिए, आपका सवाल बहुत अच्छा है और डेटा ऐसे ही दिखाता है, लेकिन इस सेगमेंट में हमें ये देखना चाहिए, समझना चाहिए कि ये जो सेगमेंट है ये पूरा पूरा जो इनोवेटर मल्टीनेशनल कंपनीज हैं उनसे डोमिनेटेड है, और चाहे वो डेवलप्ड market हो या चाहे वो इमर्जिंग market हो, जो फ्रंट एंडिंग है या जो फॉर्मुलेशन है, जो डाइज डिवाइस में जा रही हैं इमेजिंग के लिए, वो सब यही सारी कंपनीज कंट्रोल कर रही हैं। तो भले ही हमारा business ऐसा दिखता है कि हम यूरोप या यूएस में ज़्यादा फोकस्ड हैं या वहाँ ज़्यादा एक्सपोर्ट हो रहा है, लेकिन वो तो क्योंकि इनका मैन्युफैक्चरिंग हब है, वहाँ से जगह जगह डिस्ट्रीब्यूट होता है। तो अगर आप हिंदुस्तान में देखें तो हो सकता है कि जो कंट्रास्ट मीडिया की बॉटल है वो जो जिस भी इनोवेटर कंपनी के है उसमें ब्लू जेट का इंटरमीडिएट यहाँ भी आ रहा हो। तो ऐसा नहीं है कि हम इमर्जिंग मार्केट्स की ग्रोथ को छोड़ रहे हैं, हमारी ग्रोथ में वो अभी सीमित है, इसमें इंक्लूडेड है।
गणेश जी, ये बताइए कि आपका फाइनेंशियल्स में आप मार्जिन में काफ़ी प्रेशर रहा है FY22 से FY23 के बीच में, इसका कारण क्या रहा है और आगे जाते हुए आप कैसे मार्जिन्स देख रहे हैं?
See, FY23 was impacted predominantly by raw material price increase and ocean freight. So you could actually see a 6% drop between FY22 and FY23, and these two are the main reasons. Starting this financial year, we have seen a trend reversal in raw material prices. The prices are going back to FY22 levels. Ocean freight eased off in the first quarter. And our margins are back to the 22 levels, and we believe we could actually have a healthy margin in this financial year.
Mister Singh, ये बताइए कि आपका एक सेगमेंट है फार्मा APIs and ingredients का, वो भी नया है रिलेटिवली इस business में, वो उसमें ग्रोथ कैसा है? क्योंकि आपका जो दो मेन सेगमेंट जो है आपका कॉन्ट्रास्ट मीडिया इंटरमीडिएट्स और हाई इंटेंसिटी स्वीटनर्स, वो दोनों लगभग 95% करते हैं और बाकी जो फार्मा एपीआई है वो 5% के आसपास है। तो वहाँ पर ग्रोथ का क्या उम्मीद है और किस तरह का investment आप देख रहे हैं उसमें?
देखिए, एक तो जो ये हमारा फार्मा इंटरमीडिएट का सेगमेंट है, ये बहुत नया सेगमेंट नहीं है। company काफ़ी समय से इस business में रही है, लेकिन थोड़ा स्ट्रैटेजी में चेंज हमने किया है।
हम्म
चेंज ये है कि अब हम लेट स्टेज एनसीज को टारगेट करते हैं या जो ऑलरेडी इंडस्ट्रियलाइज्ड और कमर्शलाइज्ड प्रोडक्ट्स हैं क्रॉनिक थेरेपी सेगमेंट के अंदर, उनको टारगेट करते हैं।
हम्म
और उसमें भी हम एमएनसी फोकस और थोड़ा पैटेंटेड या प्रोटेक्टेड स्पेस जो है उसमें हम टारगेट कर रहे हैं इस वक्त। तो अगले पिछले 4-5 साल में, 6 साल में जो हमने इंक्यूबेशन किया है, जो हमने स्मॉल क्वांटिटी सप्लाई करके अपने प्रोडक्ट्स को का वैलिडेशन कराया है, वो सब जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो अब किक इन करेंगी।
हम्म हम्म
तो मेरी समझ में तो अगर आप देखें हमारा Q1 का रिजल्ट अगर देखें तो पिछले साल से इस पर्टिकुलर सेगमेंट ने काफ़ी अच्छी ग्रोथ दिखाई है।
हम्म
तो ये जो पहले जो काम हुआ है पिछले 4-5 साल में, वो अब धीरे धीरे करके किक इन करेगा और वो जो अपॉर्चुनिटीज में फ्रक्टिफाई होंगी, तो मुझे लगता है कि ये सेगमेंट हमारा बहुत अच्छा करेगा, काफ़ी ब्लिट्ज स्केलिंग होगी इसमें।
हम्म हम्म हम्म। गणेश जी, ये बताइए कि आपने कहा था कि आपके जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं वो काफ़ी लॉन्ग टर्म है, मतलब रिलेशनशिप्स भी लॉन्ग टर्म है और बिगिनिंग ऑफ the year आपको पता चल जाता है कि कितना वॉल्यूम और कितना प्राइसिंग में आपको करना पड़ता है कॉन्ट्रैक्ट्स। तो टोटल ऑर्डर बुक कितना है आपका आज के डेट में?
See, in the contrast media segment, we have long-term contracts, which technically go up to more than 5 years, and we get an annual forecast. So today, our forecast is based on whatever the customer has actually like indicated to us in terms of forecast. Even in artificial sweetener as well as in PI, API, you get the forecast from the customer. Today, like whatever forecast we build is based on the contracts or the forecast, whatever that has been actually communicated to us. Today,
तो कितना होगा आपका order book?
it is healthy, I would actually say. Today, I cannot give you any <laughs> forward-looking statement, but it's a healthy.
But CAGR कितना ग्रोथ रहा है ऐसे ऑर्डर बुक का?
See, like if I look at 21 to 23, we had a 20% growth rate. And we do, based on the new product launches, the numbers could be different for current financial year.
और इसमें अगर नए क्लाइंट्स भी ऐड होते हैं तो वो और बढ़ता है।
Yeah. So we do expect new launches as well as new customers.
तो मतलब ऑन अ मिनिमम 20% का तो रेवेन्यू ग्रोथ रेट है ही आपका, राइट, एनुअल बेसिस पे?
Yes, that's the historical number, what we have.
ओके, सो ये <laughs> बताइए कि अगर आपका जो काफ़ी जो ऑर्डर्स हैं यूरोप से आते हैं, सबसे ज़्यादा ऑर्डर्स यूरोप से आते हैं और यूएस से, उसमें आप फॉरेन करेंसी को कैसे हेज करते हैं? क्योंकि काफ़ी क्रॉस करेंसी हेडविंड्स भी देखा जाता है यहाँ पर, डॉलर पाउंड, डॉलर यूरो, तो और डॉलर रुपी, सो आप उसको कैसे हेज करते हैं और वो स्ट्रैटेजी क्या है?
85% is exports and mostly it's dollar denominated. We take a 6 months forward contract, and being a net exporter, we actually have a advantage of booking the forward premium.
Gentleman, आज BQ prime Hindi से बात करने के लिए धन्यवाद। आपका आईपीओ अक्टूबर 25 को खुल रहा है, तो 329 to 346 पे है और प्राइस बैंड है और OFS है, offer for sale by promoters, और लगभग 14% इक्विटी है। धन्यवाद आज आईपीओ अड्डा में आने के लिए और BQ prime से बात करने के लिए।
Thank you.
आपको भी धन्यवाद।
Thanks.